तो my dear students, आज के इस वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है और आज हम कक्षा 10 का Supplementary Reader जो पढ़ रहे हैं, जो पहला आपका चैप्टर है The Inventor Who Kept His Promise को पढ़ रहे हैं। पहला पार्ट में इसका पढ़ा दिया हूँ, लगभग आधा समाप्त हो गया है। आज मैं इसका Part-2 पढ़ाने जा रहा हूँ। यदि आप पहली बार यह वीडियो देख रहे हैं मेरा, तो आप इस वीडियो को अभी बंद कीजिए और लिंक से जाकर के पहले पहला वीडियो इसका देखें आप, तब आप इस वीडियो पर आइएगा, क्योंकि आप बीच से पढ़ रहे हैं, समझ में नहीं आएगा आपको। स्टोरी में आपको थोड़ा सा बता दूं कि बताया गया है कि एडिसन स्कूल पर था, वह कुछ ऐसे प्रश्न पूछा कि जो प्रश्न उसके जो मैडम थी उनको अच्छा नहीं लगा, उन्होंने एडिसन को स्कूल से निकाल दिया। एडिसन जो घर पर आया उसकी मम्मी उसे पढ़ाने लगी और एडिसन ने एक बार एक चिड़िया को देख करके यह दिमाग में विचार लाया कि चिड़िया उड़ती है क्योंकि वह कीड़े खाती है, तो उसने एक नौकर की लड़की को कीड़े पिला दिया इस उम्मीद से कि यह उड़ेगी, बस नहीं उड़ पाई। फिर वह एक बार एक मुर्गी को देखा जो अंडों पर जो है बैठ कर बैठी हुई थी, अंडे से रही थी। एडिसन ने सोचा कि क्या इंसान अंडे से नहीं सकता है, तो एडिसन ने भी अंडे सेने का काम किया। उस दिन भी उसकी मम्मी ने उसको अच्छी तरह से पीटी थी। आइए आगे देखते हैं। और really funny boy was naughty अर्थात वजंट, क्या वह वास्तव में एक अनोखा, एक मजाकिया लड़का नहीं था? He failed past and infinite tense, subject no helping और मेन और सेकेंड फॉर्म पास्ट इंफिनिट टेंस होता है। He failed वह असफल हो गया। इन ऑल these experiments, इन सभी प्रयोगों में जो ऊपर पढ़ाया गया है। बट लेकिन he had learned वह सीखा था समथिंग फ्रॉम देम, लेकिन वह अपने उन प्रयोगों से कुछ सीखा। He had learned वह सीखा दैट की his ideas were wrong, कि उसके विचार गलत थे। He was fond of books, वह पुस्तकों को पढ़ने का शौकीन था। फॉन्ड ऑफ शौकीन होना, मैं चाय का शौकीन हूँ, I am fond of tea. मैं पढ़ाने का शौकीन हूँ, I am fond of teaching. तो फॉन्ड ऑफ के बाद वर्ब आएगा तो I N G form हो जाएगी, अदरवाइज नाउन रहेगा तो नाउन लिखेंगे। एंड और read quite a lot of them, और वह बहुत ढेर सारी पुस्तकों को पढ़ा का अध्ययन किया। His father उसके पिता गेव देते थे हिम उसे 25 cents for every book he read, उसके पिता एडिसन को एक पुस्तक पढ़ने पर उसे 25 सेंट्स देते थे। ऐसा इसलिए करते थे कि एडिसन का उत्साह बना रहे, वह उत्साहित होकर के पुस्तकों को पढ़ना जारी रखे। एंड और सेटअप स्थापित कर लिया। आगे देखें, एक लाइन मिस हो गया है, क्या बता रहा है कि his father gave him twenty five cents for every book he read. वह जो पुस्तक पढ़ता था उस पुस्तक पढ़ने के लिए एडिसन के पिता उसे पच्चीस सेंट्स देते थे। ही रीड वाइडली, वह विस्तृत अध्ययन किया। With the pocket money he got, और वह जो जेब खर्च पाता था, ही बॉट मोर बुक्स, वह और ढेर सारी पुस्तकें खरीदा। And set up a small laboratory, set up means स्थापित करना, फ्रेजल वर्ब है, याद कर लीजिए। वह एक छोटी सी प्रयोगशाला भी स्थापित कर लिया। His mother, उसकी माता, इनकरेज्ड, उत्साहित करती थी, प्रोत्साहित करती थी, ही मीन्स उन्हें अर्थात एडिसन को, एंड और helped him in his experiments, और वह एडिसन के प्रयोगों में उसकी मदद करती थी। आइए और रियली फनी से हम यहाँ तक इस पैसेज का एक बार फिर हिंदी देख लेते हैं। बता रहा है कि क्या वह वास्तव में एक अनोखा बालक नहीं था। वह इन सभी प्रयोगों में असफल रहा, परंतु उसने उनसे कुछ सीखा। उसने उनसे सीखा था कि उसके विचार गलत थे। वह पुस्तकों को पढ़ने का बहुत अधिक शौकीन था और उनमें से बहुत सी पुस्तकें पढ़ी थी। उसके पिता उसको एक पुस्तक पढ़ने के लिए पच्चीस सेंट दिए। एक डॉलर में हंड्रेड सेंट होता है। उसने विस्तृत रूप से पढ़ा और जो जेब खर्च वह पाता था वह उन जेब खर्च से पुस्तकें खरीदता था। और इतना ही नहीं, एक छोटी सी प्रयोगशाला भी स्थापित कर लिया। उसकी माँ उसे उत्साहित करती थी और एडिसन के प्रयोगों में उसकी मदद करती थी। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि उसके माता-पिता बहुत ही बुद्धिमान थे। उन्हें यह बात मालूम था कि यह मेरा जो बच्चा है, जो, जो है इस बचपन में ही कुशाग्र बुद्धि का है, यह आगे चल कर के बहुत बड़ा नाम करेगा, एक बहुत बड़ा समाज के लिए काम करेगा। इस वजह से उसके माता-पिता उसका हर संभव मदद किया करते थे। आइए आगे पढ़ते हैं। दूसरे पैराग्राफ को देखते हैं। आफ्टर सम टाइम्स, कुछ समय बाद, एडिसन फाउंड, एडिसन ने पाया, एडिसन को यह मालूम पड़ा, जानकारी हुई, that means की हिंदी वाक्य के बीच में दैट आता है तो इसका, सॉरी इंग्लिश में तो उसका अर्थ की होता है। ही नीडेड, उसे ज़रूरत थी, मोर मनी, बहुत अधिक धन या और अधिक धन, टू कैरी ऑन, जारी रखना, याद कर लीजिएगा, his experiments, अपने प्रयोगों को। कुछ समय के पश्चात एडिसन को अपने प्रयोगों को जारी रखने के लिए और अधिक धन की आवश्यकता का मालूम हुआ और अधिक धन की ज़रूरत पड़ी, ऐसा उसे ज्ञात हुआ। एंड और ही वांटेड मोर बुक्स, वह और भी अधिक पुस्तकें चाहता था, वांटेड मीन्स चाहना, एज ही हैड रीड, जैसा कि वह पढ़ चुका था, all the books he had at home, जैसा कि एडिसन के घर पे जो पुस्तकें थी एडिसन उन सारी पुस्तकों का अध्ययन कर चुका था। He wanted to go out, वह बाहर जाना चाहता था, एंड सी न्यू प्लेसेस, नए जगहों को देखना चाहता था, एंड न्यू पीपल, और नए लोगों से मिलना चाहता था। स्टूडेंट्स, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ज्ञान बाहर घूमने से, लोगों के बीच में रहने से, बुद्धिमानों के बीच में रहने से भी हमारा ज्ञान बढ़ता है। तो एडिसन नए स्थानों, नए व्यक्तियों को देखने के लिए बाहर जाना चाहता था। He wanted to read, वह पढ़ना चाहता था। आप जाना चाहते थे, you wanted to go. New books, नई पुस्तकें, एंड और टू इम्प्रूव, सुधारना, his knowledge, और अपने ज्ञान को सुधारना चाहता था। सो इसलिए ही डिसाइडेड, वह निर्णय लिया, to take up a job in the railway, railway में एक नौकरी लेने का निर्णय किया। किसने? एडिसन ने। एट फर्स्ट, सबसे पहले, his parents, उसके माता पिता, did not like this idea, इस विचार को पसंद नहीं किए। एडिसन की इस बातों से सहमत नहीं हुए। एज जैसा कि he was just twelve years old, जैसा कि उस समय एडिसन मात्र बारह वर्ष का ही था। बट लेकिन they agreed, agreed सहमत हो गए, they means वे उसके माता पिता, लेकिन वे सहमत हो गए। वेन जब ही वह अर्थात एडिसन गेव दिया देम उन्हें गुड रीजन अच्छा तर्क फॉर his decision अपने निर्णय के प्रति, अर्थात बता रहा है कि जब उसने इस निर्णय का समुचित कारण बताया तो उन्होंने उसे अपनी सहमति प्रदान कर दी। सो इस प्रकार Edison became a newspaper boy, इस प्रकार से एडिसन एक समाचार पत्र बेचने वाला बालक हो गया। एंड और travelled up and down the train to Detroit, एक स्थान का नाम है, बता रहा है कि वह ट्रेन से डिट्रॉयट तक आने जाने लगा और वह समाचार पत्र बेचने वाला बालक हो गया। He sold, वह बेचता था। Subject no helping verb main verb second form, कौन सा टेंस? पास्ट इंडेफिनिट टेंस। बार बार आपको बताया जाता है कि जब भी कोई स्टोरी लिखी जाती है तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में लिखी जाएगी, अगर स्टोरी वह गुजरे हुए समय की है। He sold newspapers, वह अखबार या समाचार पत्रों को बेचता था। स्वीट्स मिठाइयों बेचा, मिठाइयों को बेचा, एंड फ्रूट्स फल बेचा, एंड अर्न्ड कमाया two dollar on the first day, और पहले ही दिन एडिसन ने दो डॉलर की कमाई कर लिया। क्या देखें फिर आगे क्या हुआ। He said to his mother at supper, supper means शाम का भोजन।
आपका दो the a letter to God chapter उसमें भी सपर आया है। वह शाम के भोजन के समय के वक्त के टाइम में अपनी माता से कहा that night उस रात। क्या कहा? Take this dollar mother mummy यह डॉलर ले लो। एवरी नाइट प्रत्येक रात। I shall give you मैं आपको दूँगा। Future indefinite tense give means देना। और डॉलर एक dollar from what I earn जो मैं कमाऊँगा। एंड और ही केप्ट his promise और उसने अपना वचन पूरा किया। क्या वचन? एडिसन ने क्या कहा कि माता आप डॉलर ले लो और प्रत्येक रात्रि को मैं आपको एक डॉलर दिया करूँगा। पहले ही दिन से एडिसन ने कमाना और बचाना दोनों प्रारंभ कर दिया। अब इस बात से अनुमान लगा सकते हैं कि एडिसन कितना अधिक बुद्धिमान लड़का था। नेक्स्ट देखें। अ ईयर एक वर्ष आर टू या दो वर्षों लेटर बाद में एडिसन डिसाइडेड, एडिसन ने निर्णय लिया, डिसाइड निर्णय लेना, टू प्रोड्यूस उत्पन्न करना, his own newspaper अपना स्वयं का समाचार पत्र। एक या दो वर्ष के पश्चात एडिसन ने अपना समाचार पत्र निकाला खुद का। ही बाट वह खरीदा एन ओल्ड प्रिंटिंग प्रेस एक पुराना छापखाना। छात्रों में बता दूँ, हो सकता आप न जान रहे हो, जो पेपर होता है वह प्रिंटिंग प्रेस से छपता है, बहुत बड़ा छापखाना होता है वह वह खरीदा पुराना। एंड और set it up, set up पहले ही बता दिया स्थापित करना, वह इसे स्थापित कर दिया। इन his railway wagon अपने ट्रेन के डब्बे में, रेलगाड़ी के डब्बे में ही लगा दिया। ही एडिटेड वह प्रकाशित किया एंड प्रिंटेड छापा इस पेपर अपने पत्रों को and sorry sold a number of copies बहुत ढेर सारी प्रतियाँ बेचा अखबार का एंड मेड मोर मनी और बहुत ढेर सारा धन कमा लिया। With the money he got जो धन वह पाया, जो धन वह कमाया। He set up a small laboratory in his railway wagon तो उसने उस <clears throat> अपने छोटे से ट्रेन की डब्बे में एक छोटी सी प्रयोगशाला भी स्थापित कर लिया। रेलगाड़ी के डब्बे में वो अपनी एक प्रयोगशाला भी स्थापित कर लिया। कौन? एडिसन। फिर से एक बार हिंदी देख लें। एक या दो वर्ष के पश्चात एडिसन ने अपना समाचार पत्र निकाला। उसने एक पुराना छापखाना खरीदा और ट्रेन के अपने डब्बे में इसे लगाया। उसने समाचार पत्र को संपादित किया और छापा और समाचार पत्र की ढेर सारी कॉपियाँ बेच दिया। इस प्रकार से एडिसन ने बहुत अधिक धन कमा लिया और समाचार पत्र की प्रतियाँ बेचने से जो उसे धन मिला, जो उसकी कमाई हुई, अर्निंग हुई, उसने उससे अपनी एक छोटी सी प्रयोगशाला रेलगाड़ी के डब्बे में ही लगा लिया, रेलगाड़ी के डब्बे में ही स्थापित कर लिया।
एडिसन की अब गरीबी धीरे धीरे दूर होने लगी। एडिसन अब अर्निंग भी करने लगा। आगे देखें क्या हुआ। व्हेन जब ही वाज फिफ्टीन, जब वह मात्र लगभग पंद्रह साल का था, वह या पंद्रह वर्ष का था, he met with an accident, तो उसके साथ एक दुर्घटना घटी। या जब वह पंद्रह वर्ष का था तो एक दुर्घटना घटी एडिसन के साथ, दैट जो अफेक्टेड हिज करियर, जो एडिसन के जीवन चक्र को प्रभावित कर दिया। सोचिए, पंद्रह वर्ष का ही था, करीब आपके उम्र का, अपना उम्र आप देख लीजिए, पंद्रह वर्ष के अगल बगल आप होंगे। वाइल जब he was doing an experiment, जब वह प्रयोगशाला में प्रयोग कर रहा था, इन हिज लेबोरेटरी, अपने प्रयोगशाला में प्रयोग कर रहा था, the train turn round a corner, तो एक कोने पर रेलगाड़ी मुड़ी। There was a sudden jolt, एकदम झटका लगा, वहाँ अचानक से झटका आया। And a bit of phosphorus fell on the floor, और फास्फोरस का एक टुकड़ा फर्श पर गिर गया। ऑफ his carriage, उस ट्रेन के डब्बे के। एंड और इट कॉट फायर, और इससे आग लग गई। Before he could put it out, इससे पहले कि एडिसन आग बुझाता, the newspaper had caught fire, समाचार पत्रों में आग पकड़ लिया। छात्रों मैं आपको बता दूं कि पुट आउट एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है आग बुझाना। याद कर लीजिए, पुट आउट आग बुझाना, और सेट फायर आग लगना। तो समाचार पत्रों में आग लग गई और क्या हुआ, इतना ही नहीं, द फायर स्प्रेड, आग फैलने लगी। And Edison shouted for help, Edison मदद के लिए चिल्लाने लगा। The guard came in, guard अंदर आया, ट्रेन में गार्ड होते हैं। एंड टुगेदर, और साथ साथ, they were able to put out the fire, वे दोनों आग को मिलकर के बुझाने में कामयाब हो गए, काबू पा लिए। बट लेकिन that was the end of Edison service, service mean सेवा, नौकरी, लेकिन यह एडिसन के नौकरी का सेवा का अंत था। ऑन द ट्रेन, ट्रेन पर। ही वाज डिसमिस्ड, निकाल देना, हटा देना, बर्खास्त कर देना। बता रहा है कि एडिसन को नौकरी से क्या किया गया, डिसमिस कर दिया गया, निकाल दिया गया। एट द नेक्स्ट स्टेशन, अगले स्टेशन पर एडिसन को उसकी नौकरी से निकाल दिया गया। अब एडिसन ट्रेन में अखबार बेचने का नहीं करेगा, अपना प्रयोग नहीं करेगा, ऐसा नहीं करेगा। उसका इतना बड़ा सपना था, सारा सपना उसका चकनाचूर हो गया।
The next five years, अगले पाँच वर्षों में Edison took up job, Edison ने नौकरी किया इन डिफरेंट सिटीज, अलग अलग शहरों में। एडिसन ने जो है इस अवधि में पाँच साल तक अगल बगल के शहरों में इधर उधर जा कर के नौकरी किया। He made good use of the libraries, वह पुस्तकों, पुस्तकालयों का अच्छी तरह से जो है प्रयोग किया। एंड मेट और मिला एक्सपर्ट्स, विशेषज्ञों से इन द इन फैक्ट्रीज, फैक्ट्रियों में, एंड वर्कशॉप्स और वर्कशॉप यानी कारखानों में। He asked them questions, वह उनसे प्रश्न पूछा, यह उसकी पुरानी आदत थी प्रश्न पूछने का। Learned a lot from them, उनमें से बहुत ढेर सारा चीज़ सीखा। And worked harder at his experiments, और अपने प्रयोगों पर वह और कठिन परिश्रम करने लगा। तो यह एडिसन का जो है नौकरी से बाहर निकलने के बाद क्या था कि अलग अलग शहरों में काम किया, उसने पुस्तकालयों का पूरा लाभ उठाया। छात्रों मैं बता दूँ, हो सकता है आप न जान रहे हों, लेकिन बड़े बड़े शहरों में पुस्तकालय होते हैं, वहाँ पर आप जा कर के पुस्तकों को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं। कहीं कहीं कुछ चार्जेस भी देने होते हैं। तो एडिसन वहाँ गया, जा कर के पुस्तकों को पढ़ा। क्योंकि वहाँ कुछ ऐसी भी पुस्तकें होती हैं जो इतने ऊँचे दामों की होती हैं कि आप उसे पर्सनली खरीद तो सकते हैं, बट बहुत जो है पैसा पे करना होगा। तो फिलहाल हम उसको लाइब्रेरी से पढ़ लेते हैं, जो काम की चीज़ें होती हैं नोट कर लेते हैं। तो एडिसन ने कुछ इस तरह का काम किया। आगे देखा फिर क्या हुआ। ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस दौरान he was out of a job for a short time, वह कुछ समय के लिए, कुछ अवधि के लिए नौकरी <clears throat> से बाहर था, नौकरी नहीं मिली। And was staying with a friend, और वह एक मित्र के साथ ठहरा हुआ था। This young man was working in a company there, यह नौजवान आदमी वहीं एक कंपनी में काम करता था। यह उस व्यक्ति के बारे में बता रहा है जो एडिसन का मित्र था। एडिसन उसी के वहाँ ठहरा हुआ था। इन दैट कंपनी, उस कंपनी में they had an important machine, यहाँ आगे मशीन लिखा है, पेज पलटेंगे तो बता रहा है कि कंपनी में क्या थी, एक महत्वपूर्ण मशीन थी। आगे देखा क्या हुआ। देखिए यहाँ एक बार एडिसन का किस्मत ने, तकदीर ने फिर उसका साथ दिया। वन डे, एक दिन, द मशीन स्टॉप्ड सडनली, एक दिन वह मशीन जो इम्पोर्टेंट मशीन थी अचानक रुक गई, काम करना बंद कर दिया। Edison was there at the time, at the time उस समय, उस समय एडिसन, उस वक्त, उस मौके पर एडिसन वहीं था, यह एक संयोग था।
He had a look at the machine, वह मशीन पर एक दृष्टि डाली and repaired it within a short time, और बहुत कम समय में ही उसने इस मशीन का मरम्मत कर दिया। The manager of the company, जो उस कंपनी का मैनेजर था, लाइक्ड एडिसन, एडिसन को पसंद किया and gave him a good job, और एडिसन को एक बहुत अच्छी नौकरी दे दिया। Edison paid off, paid off चुकता करना, his debts, Edison ने अपने कर्जों को चुकता कर दिया एंड इम्प्रूव्ड और सुधार लिया his laboratory, अपनी प्रयोगशाला को। छात्रों, मैं एक चीज़ बता दूं कि अगर एडिसन चाहा होता तो उस कंपनी में काम किया होता तो बहुत पैसे उसे मिले होते, बट एडिसन का लक्ष्य कुछ और था। वो अपनी ज़िंदगी में कुछ नया करना चाहता था, कुछ बड़ा करना चाहता था, जिस चीज़ को दुनिया के किसी भी व्यक्ति ने, किसी भी साइंटिस्ट ने नहीं किया था। और अंततः एडिसन के का जो जुनून था, जो पैशन था, एडिसन को उस मुकाम पर पहुंचा दिया। तो छात्रों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो जब आपका आधे घंटे से ज़्यादा हो जाएगा तो आपको भी पढ़ने में आनंद नहीं होगा, तो इसलिए मैं 20 से 25 मिनट का ही वीडियो बनाता हूं, ताकि आप भी एक वीडियो का लिंक जब आपके पास जाए तो आप उसे आराम से पढ़ सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।